जय हिंद, नमस्कार, a very good afternoon to all my dear students and welcome to online benchers. सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है online benchers पे। और सबसे पहले टीम online benchers की तरफ से आप सभी बच्चों को नव वर्ष की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। यह वर्ष आप सबों के जीवन में एक नई ऊर्जा, नई स्रोत को लेकर के आए और इन्हीं आशाओं के साथ आज के इस सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। So let's begin with the today's class of 2021। सबसे पहले जो हमारे नए सब्सक्राइबर हमारे साथ जुड़ रहे हैं वो प्लीज online benchers के मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब करें, ताकि जो भी कंटेंट हम आपको यूट्यूब चैनल के ऊपर डिलीवर करते हैं उन सभी कंटेंट्स को आप पीडीएफ फॉर्म्स में इन online benchers के टेलीग्राम चैनल पे जाकर के डाउनलोड कर सको। चलो, आज का सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पे। सबसे पहला प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि according to the Indian constitution if the office of the president of India falls vacant then it should be filled within how many days? यानी कि भारतीय संविधान के अनुसार यदि भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो तो इसे कितने दिनों के अंदर भरा जाना चाहिए? ए ऑप्शन है थ्री मंथ्स, बी है चार महीने, C is six months and D is one month. इनमें से वो कौन सा सबसे सही विकल्प है इस प्रश्न के लिए कि अगर राष्ट्रपति का पद खाली हो जाए, रिक्त हो जाए, तो कितने महीनों के भीतर इस पद को हमें दोबारा से भर देना है? तो आपको बता दूं मैं, ये जो प्रोविजन है इसके अंतर्गत आपको ध्यान रखना है छह महीने, तो मैक्सिमम सिक्स मंथ्स के के विदिन, ठीक है ना, वैकेंट प्रेसिडेंट के पोस्ट को क्या किया जाता है, फिल किया जाता है। इसको आपको ध्यान रखना है। और ये हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 62 में क्या किया गया है, मेंशन किया गया है कि राष्ट्रपति के पद के रिक्त होने के कारण, ठीक है ना, छह महीनों के भीतर इस पद को भर देना अनिवार्य है। अगला सवाल यह है, which of the following is a chemical formula of quick lime? निम्नलिखित में से अनबुझे चूने का रासायनिक सूत्र क्या है? ठीक है ना, क्विक लाइम का रासायनिक सूत्र बताना है आप लोगों को। C A two O, C A two O three, C A O two या फिर सी ए ओ। ये कैल्शियम ऑक्साइड होगा, कैल्शियम डाइऑक्साइड होगा, ठीक है ना। चार ऑप्शंस दिए गए, आपको बताना है कि क्विक लाइम का केमिकल फॉर्मूला यानी कि रासायनिक सूत्र इनमें से कौन होगा। Please tell me the correct answer for this question. आपको बता दो, अगर क्विक लाइम का केमिकल फॉर्मूला पूछा जाए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, कैल्शियम ऑक्साइड। ये क्या है, कैल्शियम ऑक्साइड। ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है ना। इसे हम कैल्शियम ऑक्साइड भी कहते हैं।
और लाइमस्टोन और जो सी सेल्स होते हैं, जो समुद्र में पाए जाने वाले जो शंख होते हैं या जो चूना पत्थर होता है, उनके डिकम्पोजिशन से इस क्विक लाइम का फॉर्मेशन किया जाता है। कृष्णपट्टनम बंदरगाह या कृष्णपट्टनम पोर्ट जो है ये इनमें से किस राज्य में स्थित है? A is Karnataka, B is Andhra Pradesh, C is Telangana and D is Odisha. आपको बताना है कि इनमें से किस राज्य में स्थित है आपका कृष्णपट्टनम बंदरगाह, कर्नाटक, आंध्रा, तेलंगाना या फिर Odisha. Please go for the quick reply. फटाफट आप लोग कमेंट सेक्शन में जाकर के इस क्वेश्चन के आंसर को टाइप कीजिए कि कृष्णपट्टनम बंदरगाह जो है ये कहां पे स्थित है। आपका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? It's the Andhra Pradesh. B is the correct answer. आपको ध्यान रखना है कि जो नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट है, कौन सा है? नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश का, ये ध्यान रखिएगा। जो एन एच सिक्सटीन है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल पे, उस पे ये डिस्ट्रिक्ट आती है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Krishnapatnam port company limited, KPCL. ये जो पोर्ट है इसको ओन और ऑपरेट किया जाता है केपीसीएल के द्वारा। What is KPCL? Krishnapatnam port company limited. और ये इंडिया का सबसे बड़ा प्राइवेट सेक्टर पोर्ट है, यानी कि भारत के निजी क्षेत्र में ये सबसे बड़ी बंदरगाह है। India's largest private sector port जो है, और इसे इनॉग्रेट किया गया था 17 जुलाई 2008 को, और इसका जो कुल क्षेत्रफल है वो 4553 एकर्स है। लगभग साढ़े चार हजार एकड़ में ये पोर्ट फैला हुआ है। आज का अगला प्रश्न question number 4, who among, which among the following is called as philosopher's wool? निम्न में से किसे फिलोसफर वुल के नाम से जाना जाता है? Is it A zinc oxide, is it B zinc bromide, is it C zinc nitrate और is it D zinc chloride? आपको बताना है फिलोसफर्स वुल किसे कहते हैं, फिलोसफर्स वुल किसे कहा जाता है, यह सवाल पूछा गया है। जिंक ऑक्साइड को, जिंक ब्रोमाइड को, जिंक नाइट्रेट को या जिंक क्लोराइड को, ये पूछो, ये बताओ मेरे से, ये बताओ इसका आंसर फटाफट सब लोग। तो आपको ध्यान रखना है इसका आंसर क्या हो जाएगा, zinc oxide. A is the correct answer. जो जिंक ऑक्साइड है इसे हम लोग फिलोसफर्स वुल कहते हैं, ठीक है ना। और ये एक इनऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका फॉर्मूला जेड एन ओ होगा, और ये एक व्हाइट पाउडर होती है जो वाटर में इनसॉल्युबल होता है, ये आसानी से पानी में घुलेगा नहीं, ठीक है ना। और इसको सबसे ज्यादा हम यूज करते हैं एडिटिव में in numerous materials and products including plastic, ceramics, glass, cement, lubricant, paints, ointment और एडहेसिव, यानी कि जो चिपकाने वाली वस्तुएं आती हैं। इसके अलावा जो सीमेंट है, जो ग्लास है, जो सेरेमिक्स हैं, जो प्लास्टिक्स हैं, जो ल्यूब्रिकेंट्स हैं, जिसको हम लोग यूज करते हैं अपने कार में, आपको कह सकते हैं इंजन ऑयल के रूप में, इन सब चीजों में इस जिंक ऑक्साइड का क्या किया जाता है, प्रयोग या इस्तेमाल किया जाता है। इसको ध्यान रखना है आप लोगों को। अगला सवाल यह है, by which of the following amendments Sindhi language was added to the eighth schedule of the Indian Constitution. Sindhi भाषा को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में निम्न में से किस संविधान संशोधन के तहत शामिल किया गया था? आपको बताना है कि इसमें से कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा सिंधी को हम लोगों ने संविधान के पार्ट 17 और शेड्यूल 8 में सम्मिलित किया था। Is it A ninety second amendment act 2003, seventy first amendment act 1992, twenty first amendment act 1967 या उपरोक्त में से कोई भी नहीं? आपको बताना है कि इनमें से किस संवैधानिक संशोधन का उपयोग करते हुए या प्रयोग करते हुए सिंधी को भारतीय संविधान के 15वीं भाषा के रूप में भाग 17 और अनुसूची 8 में सम्मिलित किया गया। अब एक चीज ध्यान रखो, इसका आंसर सी ऑप्शन होगा। जो सिंधी है इसको हम लोगों ने एज अ फिफ्टींथ लैंग्वेज, 15वीं भाषा के रूप में जोड़ा था। किसको? सिंधी को। अगर हम सेवेंटी फर्स्ट की बात करें तो इसके द्वारा आपको ध्यान रखना है तीन लैंग्वेजेस को ऐड किया गया सेवेंटी फर्स्ट के द्वारा। कौन कौन सी? तो आपको ध्यान रखना है यहां पे कि सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा हमने तीन लैंग्वेजेस को जोड़ा। एक हमारा था कोंकणी, दूसरी हमारी हो जाएगी मराठी, और इसके बाद ध्यान रखना है आपको कोंकणी, मराठी और साथ में आपको ध्यान रखना है नेपाली। ये सिक्सटीन, सेवनटीन्थ और एटीन्थ हो गई। और जो नाइन्टी सेकेंड था इसके थ्रू हम लोगों ने B D M S, B for Bodo, D for Dogri, M for Maithili और एस फॉर संथाली, ये 19वीं, 20वीं, 21वीं और 22वीं भाषा थी। यानी कि ऑल टुगेदर टोटल कितने लैंग्वेजेस हो गए? 22 कॉन्स्टिट्यूशनल लैंग्वेजेस। इसको ध्यान रखना है आपको। अगला सवाल यह है कि in which of the following city Kailash fair is celebrated. निम्न में से किस शहर में कैलाश मेला आयोजित किया जाता है या मनाया जाता है? A is Varanasi, B is Prayagraj या Allahabad, C is Agra and D is Gorakhpur. आपको यह बताना है कि इनमें से किस शहर में कैलाश मेला जो है वो मनाया जाता है। This is the question for you and you have to answer it. Please go for the reply. सभी लोग इसको फटाफट रिप्लाई कीजिए, आंसर कीजिए आप लोग। तो आप ध्यान रखिएगा बच्चों, अगर हम कैलाश फेयर की बात करें तो ये कहां पे सेलिब्रेट किया जाता है, तो आप बताओगे आगरा में। C is the correct answer, ठीक है ना। और ये भगवान शिव के सम्मान में, उनको ऑनर, उनके ऑनर में इस फेयर को हम सेलिब्रेट करते हैं। और ये सेलिब्रेट किया जाता है प्रत्येक वर्ष अगस्त और सितंबर के महीने में, ठीक है ना। अगस्त और सितंबर महीने में इसे सेलिब्रेट किया जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। और ये कैलाश नाम का एक स्थल है, वहां पे होता है, जो लगभग 12 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। कहां से? तो आप बताओगे आगरा शहर से।
The Jain monk who wore white clothes were called as which of the following? सफेद कपड़े पहनने वाले जो जैन भिक्षुओं हैं उनको क्या बुलाया गया? थेरापंथी, दिगंबर, श्वेतांबर या फिर महासंगिका। आपको बताना है कि इनमें से जो जैन भिक्षु सफेद वस्त्र धारण करते थे, जो व्हाइट क्लोथ्स को वेयर करते थे, उनको किस नाम से पुकारा गया है? Is it Terapanthi, is it Digambars, is it C Shwetambars और इज इट डी महासंघिका? किस नाम से जाना गया है? तो आप ध्यान रखिएगा, जो व्हाइट क्लोथ्स को वेयर करते थे उनको श्वेतांबर कहा गया, और जो लोग नग्न रहते थे या जो लोग नेकेड थे उनको हम लोगों ने क्या कहा है? दिगंबर। ये दो अलग-अलग सेक्ट्स थे, white clad. Who invented the space pen? Space pen का आविष्कार इसमें से किसके द्वारा किया गया? Paul C Fisher, Rudolf Diesel, Wright brothers या फिर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। आपको बताना है कि इनमें से किसके द्वारा इन्वेंट किया गया या खोज की गई स्पेस पेन की। This is the question for you. सभी लोग फटाफट कमेंट सेक्शन में जाकर के इस प्रश्न का रिप्लाई कीजिए। सभी लोग quickly go for the answer. Space pen जो है इसको इनमें से किसके द्वारा इन्वेंट किया गया था, आप बताओ फटाफट। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर हम स्पेस पेन के इन्वेंटर की बात करें तो ये क्या हो जाएगा? पॉल सी फिशर के द्वारा। A is the correct answer. और ये जीरो ग्रेविटी में भी क्या काम करेगी, वर्क कर सकती है, ये अंडर वाटर फंक्शन करेगा, ठीक है ना, और किसी भी एंगल पे ये काम कर सकती है, इसको ध्यान रखना है आपको। RBCs are formed in which of the following in the adults? वयस्कों में जो आरबीसी है, जो रेड ब्लड कॉर्पसल्स है, जो लाल रक्त कोशिकाएं हैं, रुधिर हैं, ठीक है ना, रुधिर कोशिकाएं जो है, इसका फॉर्मेशन या गठन कहां पे होता है? Blue bone marrow, red bone marrow, white bone marrow या ब्लैक बोन मैरो, ठीक है ना। नीला अस्थिमज्ज, लाल अस्थिमज्ज, श्वेत अस्थिमज्ज या काला अस्थिमज्ज, ये पूछा गया है आपसे। आरबीसी का फॉर्मेशन एडल्ट्स में इनमें से किस बॉडी पार्ट्स में होगा? तो आपको ध्यान रखना है कि अगर आरबीसी की फॉर्मेशन हम एडल्ट्स में बात करते हैं, ठीक है ना, तो बोन मैरो तो होता है, ये कंफर्म है आप लोगों को, ठीक। और वहीं जो एम्ब्रॉयटिक सेल होती है, जो भ्रूणीय कोशिका होती है, उसमें इसका फॉर्मेशन कहां पे होता है, तो आपको पता होना चाहिए कहां पे, स्प्लीन में। तो यहां पे आंसर क्या हो जाएगा? रेड बोन मैरो, यानी कि लाल अस्थिमज्ज। Which of the following was written by Abul Fazl? निम्नलिखित में से कौन अबुल फजल द्वारा लिखा गया था? Is it A Baburnama, is it B Humayun Nama, is it C Akbarnama या फिर is it D आलमगीर नामा, इनमें से किसके लेखक थे अबुल फजल, ये पूछा गया है। फटाफट। और आपको बता दूं मैं, जो अबुल फजल है इन्होंने आईने अकबरी भी लिखी है और ये एक बहुत ही वैल्यूएबल हिस्टोरियन थे, ठीक है ना, अकबर के शासनकाल में। ये मैंने बता दिया आपको कि अकबर के शासनकाल में उनके ये दरबारी कह सकते हो इतिहासकार थे और ये लेखक थे किसके, अकबर नामा के और साथ ही साथ आईने अकबरी के, ठीक है ना। अकबर नामा और आईने अकबरी दोनों लिखा गया और ये अकबर के शासनकाल में एक बहुत ही प्रसिद्ध इतिहासकार थे, ये ध्यान रखना है आपको। Who is known as the father of green revolution in India? Bharat में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है, ठीक है ना। G Paul, M S Swaminathan, von Nil या डॉक्टर मिशेल। आपसे यह पूछा गया है कि इनमें से किसे हरित क्रांति का जनक माना जाता है भारत में। देखो, अगर हम पूरे वर्ल्ड के हिसाब से बात करें तो मैक्सिको के एक एग्रीकल्चर साइंटिस्ट थे नॉर्मन बोरलॉग। ब्रिटेन में इसकी शुरुआत की गई थी किसके द्वारा, विलियम गॉड के द्वारा। और अगर भारत में हम इसकी बात करें तो आपको ध्यान रखना है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। और ये नेशनल फार्मर्स कमीशन, जो राष्ट्रीय आप कह सकते हो जो किसान आयोग है, उसके भी अध्यक्ष रह चुके हैं, इसको ध्यान रखना है आपको। और जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है उसने केवल फोकस किया था वीट और राइस के प्रोडक्शन को इंक्रीज करने में, इन्हांस करने में, by the introduction of high yielding varieties of seeds. International day of UN peace keepers is observed on which date every year? संयुक्त राष्ट्र के शांति सैनिकों का अंतरराष्ट्रीय दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? ए इज ट्वेंटी सेवेंथ में, बी इज ट्वेंटी फोर्थ में, सी इज ट्वेंटी थर्ड में एंड डी इज ट्वेंटी नाइन्थ में। UN international day of UN peace keepers, संयुक्त राष्ट्र के शांति सैनिकों का अंतरराष्ट्रीय दिवस इनमें से किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, यह पूछा गया है आपसे। आप लोग फटाफट इसका आंसर बताइए। International day of UN peace keepers ये कब मनाया जाता है? चलो मैं बताता हूं आपको, इसका आंसर क्या हो जाएगा, D option, that is twenty ninth में, ठीक है ना। और ये बेसिकली इस डे को सेलिब्रेट करने के पीछे जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो है सम्मानित करना उन 3900 पीस कीपर्स का जिन्होंने अपने जीवन को या अपने जीवन का बलिदान दिया है यूएन फ्लैग के अंतर्गत काम करते हुए सिंस 1948। मतलब ये जो यूएन पीस कीपर्स हैं इसमें वर्ल्ड की अलग-अलग कंट्रीज से जो इसके मेंबर कंट्रीज हैं वहां से आप कह सकते हो मिलिट्री सहयोग दिया जाता है किसी और कंट्रीज के अंदर किसी इंसर्जेंसी को फाइट करने के लिए, घुसपैठियों को समाप्त करने के लिए, टेररिज्म अटैक को एंड करने के लिए। और उसके दौरान, उन ऑपरेशंस के दौरान जो लोग यूएन फ्लैग के अंदर एज अ आर्मी सर्व करते हैं और जिनकी जान चली जाती है उनको शहादत देने के लिए इस डे को ऑब्जर्व किया जाता है। Who is the chairman of Union Public Service Commission? संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? डेविड R Simla, Vinay Mittal, Chhatar Singh या अरविंद सक्सेना, ये पूछा गया है। इनमें से कौन यूपीएससी के चेयरमैन हैं, ये पूछा गया है आपसे। फटाफट बताइए आप लोग इसका answer. Chairman of the UPSC, David R Simli, Vinay Mittal, Chhatar Singh या फिर Arvind Saxena. This is the question for you. आप ध्यान रखना यहां पे अगर चेयरमैन ऑफ यूपीएससी पूछा गया है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? It's the D option, that is Arvind Saxena. What is used as a reflector in the headlights of a vehicle? वाहन की हेडलाइट में परावर्तक के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? जो हमारे व्हीकल्स होते हैं उसका जो हेडलाइट है उसमें परावर्तक के रूप में या रिफ्लेक्टर के रूप में इसमें से किसका यूज किया जाएगा? कनकेव मिरर, अवतल दर्पण, कनकेव लेंस, अवतल लेंस, कन्वेक्स लेंस, उत्तल लेंस या कन्वेक्स मिरर, उत्तल दर्पण। कनकेव लेंस होगा या कनकेव मिरर होगा या कॉन्वेक्स लेंस होगी या कॉन्वेक्स मिरर होगा, ये बता दें। देखो कन्वेक्स जो है वो दूर की चीजों को आपके नजदीक ला करके फोकस बनाती है ताकि उसको देखने में आपको आसानी हो। जैसे जो साइड मिरर्स होती है वो क्या है, कन्वेक्सिंग होती है। जो हेडलाइट्स होगा हमारा वो क्या होगा, कनकेव होगा। क्या होगा? A is the correct answer. What is the change in velocity of a retarding body? एक मंद होते हुए पिंड के वेग में परिवर्तन किस प्रकार का होता है? ऑलवेज नेगेटिव हमेशा नकारात्मक होगी, ऑलवेज पॉजिटिव हमेशा सकारात्मक होगी, वेलोसिटी डज नॉट चेंज गति नहीं बदलती है, मे बी पॉजिटिव और नेगेटिव, या तो सकारात्मक होगी या फिर नकारात्मक होगी। The change in velocity of a retarding body, the change in velocity of a retarding body, ये पूछा गया है। Please go for the answer. The change in velocity of a retarding body, ये क्या होगा? तो आप बताओगे इट्स ऑलवेज नेगेटिव। क्या होगा? हमेशा नकारात्मक होता है ये, क्योंकि जो चेंज इन वेलोसिटी होती है वो क्या होती है? एक्सेलरेशन, और negative of acceleration is known as retardation. जब एक्सेलरेशन नेगेटिव होगा तो उसी को हम लोग क्या बोलेंगे? रिटार्डेशन कहेंगे। अब एक अनाउंसमेंट है आप लोगों के लिए, एंकर एसएससी 2020-21 जो कि हमारा 120 डेज का एक मास्टर कोर्स है सभी एसएससी एग्जाम्स के लिए, ये 21 दिसंबर 2020 से स्टार्ट हुई है। इसकी वैलिडिटी 1 ईयर है और इसका कोर्स भी रखा गया है 2999। इस पूरे एसएससी के बैच में कासिफ सर, मैं Chandan Roshan, Amit Sisodia sir, Neha ma'am, Zubair sir और रणधीर सर आप लोगों को पढ़ाएंगे। फिर हमारा एक मिशन ib ACIO 2020-21 टीयर 1 टीयर 2 के लिए कंप्लीट मास्टर कोर्स स्टार्ट हुआ है 28 दिसंबर 2020 से। इसकी वैलिडिटी 1 ईयर है और इसका कोर्स फी रखा गया है 3499। क्या रखा गया है? 3499। इसमें भी सेम वही फैकल्टीज हैं, वही टीम है जो कि एंकर एसएससी बैच में आपके साथ है। साथ ही साथ हम लोगों ने एक GA GS special course start किया है 22 दिसंबर 2020 से। इसकी वैलिडिटी भी 1 ईयर है और इसका कोर्स फी रखा गया है 999। ये जो GA GS का स्पेशल बैच है ये यूजफुल है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो प्रिपेयर कर रहे हैं एसएससी, सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ, रेलवे और ग्रुप डी के एग्जाम के लिए। और इसमें ये तीन फैकल्टी जो हैं वो आपको गाइड करेंगे, that is Kasif sir, Zubair sir और साथ में मैं रहूंगा इसमें। अब अगला सवाल ये है हम लोगों का, Kelvin is the unit of measurement of which of the following. Kelvin जो के से रिप्रेजेंट की जाती है ये इनमें से किस चीज के मापने की इकाई है? डेंसिटी घनत्व, प्रेशर दाब, मास द्रव्यमान, टेम्परेचर तापमान। ये बताना है आपको। Kelvin is the unit of measurement of which of the following, ये बताना है आपको। केल्विन जो है इसमें से किस चीज को मेजर करने के लिए यूज किया जाता है। ये बहुत आसान है, जैसे आप ट्यूबलाइट पे देखोगे लिखा होता है 6500 के, आप सीएफएल बल्ब पे देखोगे तो वो क्या देता है? टेम्परेचर, यानी कि तापमान का मानक है ये टेम्परेचर, ये ध्यान रखना है आपको। What is the full form of BOD? जो बीओडी है इसका असंक्षिप्त रूप क्या है? Is it a biological oxygen deficit, is it biological oxygen difference, is it biological oxygen demand, या फिर is it biological oxygen distribution? ये एक तरीके से एक टेस्टिंग भी की जाती है बीओडी, जिससे कि हम प्योरिटी ऑफ वाटर को क्या करते हैं, मेजर करते हैं। मैंने ये हिंट दिया है आपको और आपसे पूछा है कि बीओडी का फुल फॉर्म क्या होगा, इसका संक्षिप्त असंक्षिप्त रूप क्या है। संक्षिप्त तो होगा एब्रीविएशन या असंक्षिप्त है, आप क्या बताओगे? Biological oxygen demand, C is the correct answer. ये अमाउंट ऑफ डिसॉल्व ऑक्सीजन होता है needed by an by aerobic biological organism to break down organic materials present in the water. और ये इंडिकेटर है किस चीज का? पॉल्यूशन इन वाटर, कितना पॉल्यूटेंट डिसॉल्व्ड है, ठीक है ना, वाटर में, उसको मेजर करती है BOD. The gold monetisation scheme was launched in which of the following year? किस वर्ष स्वर्ण मुद्रीकरण योजना की शुरुआत की गई थी? जून 2017, सितंबर 2014, नवंबर 2015 या फिर अगस्त 2015? ये पूछा गया है आपसे। गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम जो है इसकी शुरुआत किस वर्ष की गई थी, ये पूछा गया है आपसे।
ये बताओ आप लोग। आप ध्यान रखिएगा, इसकी शुरुआत जो है वो की गई थी नवंबर 2015 में पीएम मोदी के द्वारा, और इसके पीछे ऑब्जेक्टिव ये था कि इंडिया में जो इंडिविजुअल्स हैं, जो कैपिटलिस्ट लोग हैं, जो अमीर वर्ग के लोग हैं, जो इंडस्ट्रियलिस्ट लोग हैं, उनके पास जो गोल्ड डिपॉजिट्स हैं उसको मोबिलाइज करने के लिए इसको नवंबर 2015 में स्टार्ट किया गया। Who was the first Indian man to get a Nobel Prize? Nobel पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय व्यक्ति कौन थे? Is it A Rabindranath Tagore, is it B C V Raman, is it C Kailash Satyarthi और is it D Hargobind Khorana? First Indian man to get the Nobel Prize, पहले भारतीय व्यक्ति जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया वो कौन थे, ये पूछा गया है आपसे। हाँ जी, तो आप ध्यान रखिएगा रविंद्रनाथ टैगोर, और इनको ये सम्मान कब मिला था? 1930 में। किस चीज के लिए? तो आप बताओगे गीतांजलि। गीतांजलि। इन्होंने भारत के और बांग्लादेश के नेशनल एंथम को, राष्ट्रीय गान को भी क्या किया था, लिखा था। और साथ ही साथ ये कहा जाता है कि जो श्रीलंका का नेशनल एंथम है वो भी इन्हीं के पोएट्री से क्या है, तो इंस्पायर्ड है। तो इंडिया, बांग्लादेश और Sri Lanka. Gola Gokarnath temple is dedicated to which Indian god? Gola Gokarnath मंदिर किस हिंदू भगवान को समर्पित है? लॉर्ड गणेश, भगवान गणेश को, लॉर्ड कृष्ण, भगवान कृष्ण को, लॉर्ड हनुमान, भगवान हनुमान को, या लॉर्ड शिव, हनुमान, भगवान शिव को। गोला गोकर्णनाथ, गोला गोकर्णनाथ मंदिर जो है ये किस हिंदू भगवान को समर्पित है, ये पूछा गया है आपसे। और बता दूं मैं इसको, जिस, जिस स्थान पे ये गोला गोकर्णनाथ का मंदिर है इसे हम छोटी काशी के नाम से भी जानते हैं, और ये भगवान शिव को समर्पित है, ये ध्यान रखिएगा, लॉर्ड शिव। और ये उत्तर प्रदेश में है, जिसे हम शिव टेम्पल ऑफ गोला गोकर्णनाथ कहते हैं, और इसे छोटी काशी भी कही जाती है। The Tropic of Capricorn, Cancer, equator या prime meridian passes almost half way through India. निम्नलिखित में से कौन सी रेखा भारत के लगभग आधे हिस्से से होकर गुजरती है? Which of the following line passes through almost halfway throughout the country? Is it A Capricorn, Makar Rekha? Is it B Cancer, Kark Rekha? Is it C equator, भूमध्य रेखा? और is it the prime meridian यानी कि प्रमुख भूमध्य? इसमें से कौन सी लाइन क्रॉस करती है almost half of the इंडिया से? ये पूछा गया है आपसे। फटाफट रिप्लाई करो आप लोग। तो अगर हम लोग इस क्वेश्चन को देखें तो आपको पता है कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है ये इंडिया के आठ राज्यों से, एट स्टेट से क्या होती है, गुजरती है। B is the correct answer. आप लोगों को पता होगा कि जो हमारा गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, फिर आपका आ जाएगा हमारा झारखंड है, वेस्ट बंगाल है, त्रिपुरा है और मिजोरम है। ये वो सभी स्टेट है जहां से ये कैंसर जाती है। Netaji Subhash national institute of sports कहां पे लोकेटेड है? नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान इनमें से किस स्थान पर स्थित है? A Ludhiana, B Patiala, C Indore या D Kanpur. Netaji Subhash national institute of sport कहां पे स्थित है यह बताना है आपको। और ये जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स, इसको हम Netaji Subhash national institute of sports के नाम से जानते हैं। आपको बता दूं मैं कि इसकी स्टैब्लिशमेंट जो है वो 1961 में हुई थी और ये है कहां पे, तो आप बताओगे पटियाला में। कहां पे है ये? पटियाला में। The Quit India movement was started in the which year? Bharat छोड़ो आंदोलन किस वर्ष आरंभ हुआ? 1942, 1945, 1943 या 1939? भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष की गई थी ये बताना है आप लोगों को फटाफट। तो आपको ध्यान रखना है, अगर हम लोग क्विट इंडिया मूवमेंट की बात करते हैं तो नाइन्थ अगस्त, ठीक है ना, 1942 को यह आंदोलन शुरू हुआ। कहां से? तो गवालिया टैंक मुंबई से, महाराष्ट्र में, अगस्त क्रांति मैदान। With which of the following field is Pandit Bhimsen Joshi associated? Pandit Bhimsen Joshi निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंध रखते हैं? लिटरेचर, साहित्य, सोशल सर्विस, सामाजिक सेवा, क्लासिकल म्यूजिक यानी कि शास्त्रीय संगीत, या फिर पॉलिटिक्स यानी कि राजनीति। पंडित भीमसेन जोशी का संबंध इनमें से किस प्रमुख क्षेत्र से है, किस प्रमुख फील्ड से है, यह सवाल यहां पर पूछा गया है। बताइए आप लोग, पंडित भीमसेन जोशी। तो आप बताओगे अगर भीमसेन जोशी का संबंध पूछा जाएगा तो आप क्या बताओगे? क्लासिकल म्यूजिक यानी कि शास्त्रीय संगीत से है। किससे है? शास्त्रीय संगीत से है। The only AIC session Gandhi ji presided was held at which place? Gandhi ji की अध्यक्षता में एकमात्र अखिल भारतीय कांग्रेस सत्र जो है वो इनमें से कहां पे आयोजित किया गया था? Is it A Belgaum, is it C Calcutta, is it C Madras और इज इट डी लाहौर? ये बताना है। The only AIC session which was presided over by Gandhi, जिसका मतलब ये है कि गांधी जी इनमें से किस सत्र के एकमात्र अध्यक्ष हैं रहे थे और उन्हें केवल एक ही बार कांग्रेस के सत्र की अध्यक्षता की थी, उसके बाद उन्होंने अध्यक्षता नहीं की थी। तो आपको ध्यान रखना है कि 1924 में ये जो कांग्रेस सत्र था वो कहां पे हुआ था? बेलगाम में। ये ध्यान रखना है आपको, कहां पे? बेलगाम में, ये ध्यान रखना है। एक बार फिर मैं आप लोगों को याद दिला दूं कि जो हमारा एंकर एसएससी 2020-21 एक कंप्लीट 120 डे मास्टर कोर्स है सभी एसएससी एग्जाम्स के लिए, इसकी शुरुआत की गई है 21 दिसंबर 2020 से। वैलिडिटी 1 ईयर है और इसका कोर्स भी रखा गया है टू ट्रिपल नाइन। और ये वो हमारी पूरी टीम है online benchers की जो इस कोर्स में आपको गाइड करेंगी। कासिफ सर, साथ में मैं चंदन रोशन, फिर Amit Sisodia sir, Neha ma'am, Zubair sir और रणधीर सर। इसके अलावा mission IB ACIO 2020-21 tier 1 tier 2 ये कंप्लीट मास्टर कोर्स है जो हम लोगों ने 28 दिसंबर 2020 को स्टार्ट किया है। इसकी वैलिडिटी 1 ईयर है और इसका कोर्स फी रखा गया है three four double nine I B A C I O के लिए। और इसमें भी सेम वही टीम आपके साथ होंगी जो हमारे एंकर बैच में है। इसके अलावा जी ए जी एस स्पेशल, ठीक है ना, ये कोर्स हम लोगों ने स्टार्ट किया है कब से, तो 22 दिसंबर 2020 से। इसकी वैलिडिटी भी 1 ईयर है और इसका कोर्स भी रखा गया है ट्रिपल नाइन। और ये जो जी ए जी एस स्पेशल बैच है ये हेल्पफुल है आपके C G L, C H S L, C P O, साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है जो रेलवे और ग्रुप डी के एग्जाम है उसके लिए, ठीक है ना। और एक बार आप लोग नजर रखो इस टाइम टेबल पे, ये वो टाइम टेबल है जिसपे, जिसके अकॉर्डिंग हम यूट्यूब के ऊपर आप, आपके लिए सभी सेशंस लाते हैं जो एसएससी और IB एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। Monday to Saturday daily vocab session with Amit Sisodia sir, morning 8 AM। उसके बाद morning 11 o'clock reasoning class with Neha ma'am. 12 बजे मैं और कासिफ सर आपके साथ होते हैं ga सेक्शन को लेकर के। दोपहर 2 बजे English session with Amit Sisodia sir, शाम 6 बजे मैथ्स विद रणधीर सर, और मंडे टू संडे जो करंट अफेयर है एसएससी और रेलवे चैनल पे हमारे online benchers के, ये आपको शाम 7 बजे देखने को मिलेगी। तो आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ ही साथ आप ध्यान रखिएगा जो एसएससी और रेलवे की फ्री यूट्यूब क्लासेस को देखने के लिए आप हमारे online benchers के एसएससी और रेलवे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें। और ये हमारी पूरी टीम है जो इस यूट्यूब सेशंस को कंडक्ट करती है। और जो बच्चे हमारे नए सब्सक्राइबर के रूप में आज आए हैं, बेटा आप लोग प्लीज़ हमारे online benchers के ऐप को डाउनलोड कीजिए, हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और एक बार फिर आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद आज के इस सेशन में आने के लिए। So please do take very good care of yourself and enjoy the day. Thank you so much. Bye bye, take care and have a great day ahead. Thanks a lot everyone. Thank you so much.